हे एवरीवन, कैसे आप सब? आप देख रहे हैं better tomorrow with Akshay Mohadikar Pranipat. तो now I am gonna teach you about science of Maharashtra state board of secondary education. Okay, so science के बारे में हम जब भी बात करते हैं तो सब में एक क्यूरोसिटी होती है कि किसी को इंटरेस्ट होता है साइंस के बारे में, किसी को उतना नहीं होता है। बट मैं यहाँ पे हूँ कि आपका इंटरेस्ट जगाने के लिए। ओके, सो चलिए हम साइंस पढ़ते हैं। सबसे पहले हम साइंस का एक फ्लो चार्ट देख लेते हैं कि आपको क्या-क्या पढ़ना है सिलेबस में और क्या-क्या आपको देखना है। ओके, तो साइंस जो मेजरली हम बात करते हैं वो तीन इसमें कैटेगराइज होता है। फर्स्टली होता है हमारे पास फिजिक्स, ओके, जो सबको लगता है डिफिकल्ट, बट वो काफ़ी इंटरेस्टिंग होता है अगर हम देखें तो, और सबसे ज़्यादा एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि अगर एक बार समझ चुका हमको तो काफ़ी ज़्यादा इजी भी लगता है। Okay, so chemistry, then chemistry, chemistry का मतलब क्या होता है? रसायनों, ठीक है, जो हम देखते हैं ना केमिकल रिएक्शंस, फिजिकल रिएक्शंस, वो सारी चीज़ें हम केमिस्ट्री में देखते हैं, ठीक है ना। The third one is biology. Biology सबको पसंद होता है, I know, बायोलॉजी सबको इजी लगता है, रटने में काफ़ी आसान होता है, रट लेते हैं उसको, ठीक है। बट समझ, अगर आप समझ पाएंगे बायोलॉजी को तो काफ़ी इजी होगा आपको इलेबरेट करने में। Okay, just like that physics and chemistry भी, अगर आप इन दोनों को समझ चुके अच्छे से तो आप ओरिएंट कर सकते हैं आंसर्स को अपने तरीके से। और उसके लिए मैं यहाँ पे हूँ, मैं आपको समझाऊंगा हर एक छोटी सी छोटी डिटेल में। आपको लव हो जाएगा केमिस्ट्री और फिजिक्स के साथ एज वेल एज बायोलॉजी के साथ, मतलब आपको साइंस के साथ प्यार हो जाएगा। साइंस 1 एंड साइंस 2 हम देखते हैं, ठीक है, जनरली अपने महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड में, और साइंस 1 एंड साइंस 2 में आपको एकदम से कोई भी क्वेश्चन हो फिर या कोई भी ऐसा हो जो टेक्स्ट बुक के अंदर का हो आपको नहीं आएगा तो बस बात रह गई। ओके, तो जनरली हम देखते हैं कि साइंस 1 जो होता है हमारे पास वो होता है हमारे पास physics and chemistry major part में। ओके, नाउ जो हमारे पास होता है बायोलॉजी वो कंसिस्ट करता है हमारे पास साइंस 2 के अंदर। ओके, बायोलॉजी अंदर आता है हमारे साइंस 2 के। नाउ ये हो गया फिजिक्स एंड केमिस्ट्री जो किया था साइंस 1 में, बायोलॉजी मेजर पार्ट आता है साइंस 2 में। हल्का सा साइंस 2 में हल्का सा होता है साइंस 2 में फिजिक्स एंड हल्का सा होता है केमिस्ट्री। ओके, वो हम देखेंगे आगे में। ओके, तो आपको जनरली इलेबरेशन समझ गया होगा कि कैसे हमको सिलेबस देखना है, साइंस 1 में क्या पढ़ना है हमको, साइंस 2 में क्या पढ़ना है हमको। फिजिक्स की हम जब भी बात करते हैं, फिजिक्स में आएगा न्यूटन्स के बारे में, ठीक है, न्यूटन्स के लॉ हो गए। अभी हमको पढ़ना है पहला चैप्टर जो है हमारे पास वो है Gravitation. ओके, हमको पढ़ना है फिजिक्स का पहला पार्ट है हमारा साइंस 1 का, जो कि है Gravitation. अब Gravitation की जब हम बात करते हैं तो पहला ही टॉपिक हमको उठा के दे दिया फिजिक्स का। फिजिक्स में गोल गोल चक्कर खाते हैं, तो बिल्कुल भी आप, बिल्कुल भी आप मतलब डरिएगा मत, क्योंकि मैं आपके साथ रहूँगा पूरे के पूरे लेक्चर में। उसके बाद भी आप देखते रहिएगा मेरे लेक्चर्स और आपको बिल्कुल एकदम ईजी लगेगा, एकदम प्यार हो जाएगा। You fall in love with physics. आपको लगेगा फिजिक्स बहुत ही ईजी है, बहुत ही एकदम सेंसेबल है कि आप ओरिएंट कर पाओगे अपने तरीके से हर एक आंसर को। ओके, सो घबराइएगा मत बिल्कुल भी। वो रट्टा मारने की जो चीज़ें होती है ना कि आपको लगता है कि F equal to M A, रट्टा मारने की चीज़ें, ये वो, वो सब आप भूल जाएंगे, ठीक है। वो आपके दिमाग से जो कचरा है, ठीक है, वो सब मैं निकालूंगा और कुछ अच्छी बातें डा-, डालूंगा जो हमको पढ़नी है, जो हमको आगे भी इलेवेंथ ट्वेल्थ में काम आएगी, एंट्रेंस में काम आएगी आगे। एक्चुअली क्या होता है कि मुझे मोस्टली पता है कि जनरली जो नाइन्थ तक होता है दिमाग में डाल दिया जाता है कि काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें होती है रट्टा जो कह सकते हैं हम एक तरीके से कि आपको रटवाया जाता है कि आप ये रट के आओ बेटा, आपको ये मतलब इतने मार्क्स मिल जाएंगे ऐसा वैसा। तो वो सारी चीज़ें गलत होती है स्कूल के हिसाब से, क्योंकि आपको जब इलेवेंथ ट्वेल्थ में इंजीनियरिंग करना होता है तो आपको देनी पड़ती है जे डबल ई मेन्स की एग्ज़ाम, ठीक है। उसके लिए आपको ये सब बेसिक चीज़ें आनी चाहिए। अगर आपको नीट भी करना है, मेडिकल में जाना है, तो भी आपको ये सब बेसिक चीज़ें आनी चाहिए फिजिक्स की, जो आपने नाइन्थ में पढ़ा। नाइन्थ का फिजिक्स हम सबसे पहले चालू करेंगे हल्का हल्का, क्योंकि Gravitation में क्या होता है actually gravitational force of attraction, तो हमको फोर्स के बारे में जानना ज़रूरी है। फोर्स क्या होता है, अगर मैं आपको बात पूछूं कि फोर्स क्या होता है तो आप बोलेंगे F equal to M A, ये फोर्स की डेफिनेशन नहीं होती, गलत हो जाओगे आप वहीं पे, और इसके वजह से आपका बेसिक पूरा क्या होते जाएगा, अनक्लियर होते जाएगा। ओके, तो ये फोर्स की डेफिनेशन नहीं होती, जो कि मैं आपको बता रहा हूँ। मैं आपको डेफिनेशन के साथ हर एक पॉइंट पॉइंट चीज़ें लिखवा के दूंगा, हर एक पॉइंट चीज़ें आसानी से एकदम सिंपल लैंग्वेज में समझा के दूंगा, बस आप बने रहिए मेरे साथ। ओके, चलो देखते हैं हम आगे। एक्चुअली क्या होता है, आपको स्कूल में ये जो होते हैं ना, स्कूल के टीचर्स होते हैं, ये सब आपको जो बोलते हैं ये रट के आ जाना बेटा ऐसा वैसा, तो ये सब चीज़ें गलत होती है, ये सब नहीं करवाना चाहिए, ठीक है। आपको हर एक चीज़ें अच्छे से समझानी चाहिए। चलो हम सबसे पहले देखते हैं, हम जैसे मैंने बात की है फोर्स के बारे में। ओके, तो फोर्स, ये फोर्स क्या होता है? अगर आप बोलेंगे कि sir F equal to M into A, ये होता है फोर्स की डेफिनेशन। अब ये एरो क्या है, डिनोट करता है, वो भी बताऊंगा मैं। इस एरो को कहते हैं एक तरीके से हम डायरेक्शन की बात करता है ये एरो, इसको कहते हैं हम वेक्टर, कि force is a vector quantity, और ये क्या होता है, एक डायरेक्शन ओरिएंटेड होता है, ठीक है। ये सब हम बाद में देखेंगे। सबसे पहले क्या ये फोर्स की डेफिनेशन होती है? हाँ, आप सोचिए, देखिए एक्चुअली ये जो है मैंने लिखा है ये फॉर्मूला होता है। क्या होता है ये फॉर्मूला, ये डेफिनेशन नहीं होती। अगर मैं डेफिनेशन की बात करूं, चलिए देखते हैं डेफिनेशन ऑफ फोर्स क्या होती है। डेफिनेशन ऑफ फोर्स होती है हमारे पास the rate of change of momentum with respect to time. अब ये देखिए विथ रिस्पेक्ट टू को मैं डब्ल्यू आर टी ऐसा लिखूंगा, ठीक है। आगे से मैं इसको ये नहीं करूंगा। अब आप पूछोगे सर ये तो इसकी डेफिनेशन आपने बता दी कि rate of change of momentum with respect to time होता है फोर्स की डेफिनेशन, बट इसका मतलब क्या होता है? तो चलिए मतलब देखते हैं। मोमेंटम को थोड़ा अंडरलाइन कीजिए, क्योंकि आप सबको दिक्कत होती है मोमेंटम क्या होता है, मोमेंटम के बारे में बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता है। तो चलिए मोमेंटम के बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि मोमेंटम क्या होता है, कैसा होता है, इलेबरेट करेंगे मोमेंटम को। देखिए momentum is nothing but the the mass of the velocity and its product. जैसे कि एग्जांपल लेता हूं मैं एक block, okay, just take an example. ये ब्लॉक है हमारे पास जिसका मास है एम। अगर ये रेस्ट पे है तो ना इस पे फोर्स होता है ना इस पे मोमेंटम होता है। बट अगर मैंने इसको एक वेलोसिटी दे दी तो ये आगे जाएगा कुछ इस वेलोसिटी के साथ, पता है आप सबको, ये आगे जाएगा कुछ इस वेलोसिटी के साथ। तो अभी क्या है, इसके अंदर एक वेलोसिटी आ गई है, ठीक है। मास तो ऑलरेडी प्रेजेंट था, ये जो मास इसके अंदर प्रेजेंट था इसको क्या किया मैंने, एक फोर्स अप्लाई किया, ठीक है। यहाँ से क्या किया मैंने, एक फोर्स अप्लाई किया, इस कॉर्नर से एक मैंने एफ फोर्स अप्लाई किया। इस एफ फोर्स की वजह से क्या हो रहा है, ये आगे की तरफ खिसक रहा है, ओके। क्या हो रहा है, ये आगे की तरफ खिसक रहा है इस डायरेक्शन में, ठीक है। इस डायरेक्शन में जा रहा है क्या ये? नहीं। फोर्स की डायरेक्शन क्या है, एकदम सिंपल है, आगे की तरफ ही जा रही है, इस डायरेक्शन में नहीं जा रही है, याद रखना इस बात को। इसीलिए ये एरो दिखाता हूँ मैं। एरो का मतलब क्या होता है, वेक्टर। ये एरो दिखाता है वेक्टर, मैं आगे दि-, बताऊंगा आपको वेक्टर क्या होता है, स्केलर क्या होता है। ये एरो दिखाता है हमको वेक्टर। ये एरो का मतलब एक तरीके से आप कह सकते हो कि ये डायरेक्शन ओरिएंटेड होता है, ठीक है, कि अगर मैं इसको यहाँ से धक्का दे रहा हूँ तो ये बॉक्स आगे जाएगा, ना कि हवा में उड़ जाएगा, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल लेता हूँ मैं, ये, ये प-, मार्कर है मेरे पास, अगर मैं इसको यहाँ से फोर्स दे रहा हूँ तो ये आगे जाएगा, ऐसे जाएगा क्या? नहीं, ये आगे ही जाएगा। अब ये आगे जाएगा तो कुछ वेलोसिटी मैंने इसको प्रोवाइड कर दी, वेलोसिटी v, और इसका मास क्या था, m। जब भी कोई ऑब्जेक्ट के पास अगर एक मास तो होता ही है, अगर उसको मैंने साथ ही साथ एक क्या दे दी, वेलोसिटी दे दी, अगर मैंने उसको साथ में एक वेलोसिटी दे दी तो उसके अंदर क्या होता है, एक मोमेंटम आ जाता है। क्या होता है, एक मोमेंटम आ जाता है। तो इसकी डेफिनेशन क्या होती है, the product of mass with its velocity is known as momentum. ठीक है, समझ गया मोमेंटम क्या होता है। जब भी कोई मास होता है, अगर उसको हमने मोमेंटम दे दिया, अ, मतलब वेलोसिटी दे दी, तो वो क्या गेन कर लेता है, एक मोमेंटम गेन कर लेता है। समझ गए। अब इसका फॉर्मूला क्या होता है, एक तरीके से मोमेंटम को डिनोट करते हैं हम, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं पी से, ठीक है। मोमेंटम भी एक वेक्टर क्वांटिटी होती है, उसको डिनोट करते हैं हम पी से। तो पी इक्वल टू क्या होता है, मास इनटू वेलोसिटी। मास के ऊपर मैं वेक्टर साइन नहीं देता हूँ क्योंकि मास क्या एक कांस्टेंट टर्म है। मार्कर का मास यहाँ पे भी एम ही होगा, यहाँ पे भी एम ही होगा, और मैं इसको यूनिवर्स में कहीं पे भी लेके जाऊँगा, मून में लेके जाऊँगा तो भी क्या होगा, इसका मास एम ही होगा। ओके, सो ये होता है मोमेंटम के बारे में। अब यहाँ से आपको ये मिल चुका है मोमेंटम क्या होता है, इसको ऐसा वन कर लेता हूँ मैं। नाउ अभी इस मोमेंटम के जरिए हम इस डेफिनेशन में फिर से जाएंगे, ठीक है। चलिए हम जाते हैं इस डेफिनेशन के पास जो हमारे पास है फोर्स की डेफिनेशन। ओके, तो फोर्स की डेफिनेशन क्या कहती है हमको, the rate of change of momentum with respect to time. अब rate of change of momentum का मतलब ये क्या होता है कि मोमेंटम एक रेट से चेंज हो रहा है। रेट से चेंज होने का मतलब क्या है कि वो जैसे वक्त गुजर रहा है वैसे वैसे क्या हो रहा है, वो चेंज हो रहा है विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, और कौन से टाइम के हिसाब से चेंज हो रहा है, ठीक है, मतलब जैसे जैसे वक्त गुजरता है वैसे वैसे वो चेंज होता है। तो हम इसको देख सकते हैं, इसका मतलब क्या हो गया, therefore F equal to D P by D T. ये टी क्या है, ये है टाइम, और ये पी क्या है, मोमेंटम। ओके, अब नाउ डी, ये क्या है, एम इंटू वी, और ये क्या है, डी टी। डी क्या है, यहाँ से लेके यहाँ का डिस्टेंस अगर मैंने मान लिया एक्स, ओके, और मैं बात करूँ एकदम छोटे से डिस्टेंस की, देख रहे हो ये छोटा सा डिस्टेंस, तो इसको करूँगा मैं, ये है डी डिस्टेंस, ओके, ये डी डिस्टेंस, तो ये D P by D V, तो ये एम कांस्टेंट है, मास इज कांस्टेंट है, मास बाहर आ गया, तो D V by D T. Okay, velocity per unit time, M तो एम रहेगा। एक्सेलरेशन क्या होता है, वेलोसिटी अपॉन टाइम होता है, मतलब वेलोसिटी पर यूनिट टाइम, इसको कहते हैं हम एक्सेलरेशन। तो F equal to, therefore F equal to M into A, हो गई डेफिनेशन यहाँ से हमारी प्रूफ। ओके, देयरफॉर यहाँ पे लिख देता हूँ मैं F equal to M into A. तो यहाँ से आप देख सकते हो मैंने कैसे डिराइव किया आपके लिए कि एफ इक्वल टू क्या होता है, ये M into A. F equal to M into A क्या है, फॉर्मूला, बट डेफिनेशन क्या है, ये डेफिनेशन से हमने क्या किया, फॉर्मूला को ओरिजिनेट किया। ओके, तो ये आप देख सकते हैं कि इस तरीके से हमने क्या किया, इसको काफ़ी अच्छी सुंदर तरीके से इलेबरेट किया। तो आपको फोर्स की डेफिनेशन क्लियर हो गई होंगी, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका जल्दी। नाउ अभी हम आगे बढ़ते हैं, हमने क्या क्या देख लिया, फोर्स देख लिया हमने, मोमेंटम देख लिया हमने, ओके, और एक एक्सेलरेशन भी देख लिया हमने, क्यों एक्सेलरेशन क्या होता है, वेलोसिटी पर यूनिट टाइम। तो यहाँ पे डेफिनेशन लिख लेता हूँ मैं एक्सेलरेशन की। एक्सेलरेशन डिनोट कैसे करते हैं, ए वेक्टर से। Acceleration is nothing but the, the rate of change of velocity per unit time, the rate of change of velocity per unit time, ठीक है। ये हो गया एक्सेलरेशन की, ये हो गई मोमेंटम की, ये हो गई फोर्स की। ओके, स्क्रीनशॉट ले लो इसका, लेना है तो।
चलिए आगे बढ़ते हैं, बहुत मज़ा आएगा आपको, आपको लगेगा फिजिक्स काफ़ी इजी है, काफ़ी अच्छा है, धूम धड़ाका होने वाला है अभी फिजिक्स में, काफ़ी मज़ा आने वाला है आपको। आपको लगेगा कि वाह ये होता है फिजिक्स। ओके चलिए देखते हैं आगे हम धीरे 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 गाड़ी भगाते हैं हम। चलिए अभी दिक्कत कहाँ आती है पता चल गया आपको, फोर्स क्या होता है, मोमेंटम क्या होता है, एक्सेलरेशन क्या होता है। आगे जब हम बढ़ेंगे तो अब काफ़ी लोगों को दिक्कत होती है कि स्पीड में वेलोसिटी में क्या अंतर होता है, डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस में क्या अंतर होता है, हम वो देखेंगे सबसे पहले। ओके तो हेड डाल दे, आ, छोटी सी हेडिंग लेते हैं हम स्टार करके। ओके डिफरेंस बिटवीन, देखिए मेरी राइटिंग थोड़ी उन्नीस बीस है बट मैं राइटिंग में बिलीव नहीं करता, मैं बिलीव करता हूँ नॉलेज में। देखिए मेरा एक छोटा सा स्लोगन है, जैसे अभी कोरोना का टाइम चल रहा है तो कहते हैं ना कि गो करुणा करुणा गो कहने से कोरोना जाता नहीं, वैसे ही रट्टा मारने से नॉलेज आता नहीं। तो हमको रट्टा नहीं मारना है, हमको क्या करना है, हर एक चीज़ को समझना है कि आप क्या कर सको, अपने शीट्स में अच्छे से आंसर इलेबरेट कर सको, ओरिएंट कर सको अपने तरीके से, और हर तरीके से आप समझ जाओ तो आप कभी भी रात को भी आपको कोई पूछे तो आप आंसर दे सकते हो, ना कि नाइन्थ तक के जैसा आपका किया होगा, टीचर्स ने क्या किया होगा मुझे नहीं पता, बट आपको वो सब कचरा निकालना है और काफ़ी अच्छी चीज़ें अभी सीखनी है। तो आप मेरे साथ लगे रहिए लेक्चर में। Okay, difference between velocity and speed, ये डिफरेंस काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। क्या होता है वेलोसिटी, क्या होती है स्पीड। अब देखिए दोनों का अगर हम देखें ना एक तरीके से तो डायरेक्शन पे डिपेंड करता है ज़्यादा करके। अब जैसे मैं डायरेक्शन की बात किया था कि आपको वेक्टर के बारे में बताऊंगा और साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा मैं स्केलर के बारे में, ठीक है। तो इसके बाद एक छोटा सा सब टॉपिक ले लेते हैं हम, डिफरेंस बिटवीन वेक्टर स्केलर के बारे में, ठीक है। तो मैं डाल देता हूँ यहाँ पे वेक्टर क्या होता है, स्केलर। देखिए फिजिक्स की क्वांटिटीज होती है, ओके, जो फिजिक्स में हम एक तरीके से कहते हैं हम कि कौन सी क्वांटिटी को हम क्या बोलेंगे, कौन सी क्वांटिटी में डायरेक्शन होता है नहीं होता है, तो हम वेक्टर स्केलर से डिफाइन किया। एक होता है और एक टेंसर, ठीक है। टेंसर आपके काम का नहीं है, वो ट्वेल्थ के आखिरी आखिरी में आता है, ठीक है। हमको काम है वेक्टर और स्केलर से। अब ये वेक्टर क्या होता है और स्केलर क्या होता है। वेक्टर ये होता है डायरेक्शन स्पेसिफिक। डायरेक्शन स्पेसिफिक का मतलब क्या होता है, ओनली फ्रॉम, जैसे कि अगर हम बात करें इनिशियल से फाइनल की बात करते हैं, ठीक है, नो डायरेक्शन स्पेसिफिक।
स्पेसिफिक। अब दोनों में सिमिलरिटीज क्या होती है, मतलब समानताएं क्या होती है दोनों में? ये भी मैग्नीट्यूड शो करता है, ये भी क्या करता है, मैग्नीट्यूड शो। हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, बट आपको हल्का हल्का बताने के लिए मैं बता रहा हूँ, आपको इलेवन ट्वेल्थ में और काफ़ी अच्छे से पता चलेगा। तो it has magnitude, it also has magnitude. Okay, दोनों में क्या होता है, मैग्नीट्यूड। अब इंपॉर्टेंट बात क्या है, एग्जाम्पल्स। एग्जाम्पल है जैसे इसका फोर्स, ओके, या फिर एक्सेलरेशन या फिर मोमेंटम। ओके, याद रहेगा, फोर्स, एक्सेलरेशन, मोमेंटम। इसके एग्जाम्पल्स में क्या क्या आएगा, मास, टाइम, ठीक है, ये सब आएंगे एक्सेट्रा। मास, अब देखिए मास, अगर हम मास की बात करें, मार्कर का मास यहाँ पे भी है, अगर मैं इसको जेब में डाल दूंगा तो भी इसका एम ही मास रहेगा, मून पे लेके जाऊंगा तो भी इसका मास एम रहेगा। वेट चेंज हो सकता है बच्चों, क्या हो सकता है, मास चेंज नहीं होता, वेट चेंज हो सकता है इस मार्कर का या मेरा, ठीक है, अलग अलग ग्रहों पे। जैसे मून पे मास अलग, अ, मून पे मास सेम रहेगा हमारा, बट वेट क्या हो जाएगा मून पे डिफरेंट हो जाएगा मेरा, क्योंकि वहाँ की ग्रेविटी क्या है अलग। वो भी हम चीज़ें सीखेंगे। टाइम कभी चेंज नहीं हो सकता, ठीक है। तो ये दोनों क्या है, एक तरीके से स्केलर क्वांटिटी है। फोर्स, एक्सेलरेशन, मोमेंटम, ये सब क्या है, एक तरीके से डायरेक्शन स्पेसिफिक है, इनको डायरेक्शन की जरूरत होती है। जैसे कि मैंने इसको यहाँ से फोर्स मारा, यहाँ से फोर्स मारेगा तो यहाँ पे जाएगा, ऐसा नहीं यहाँ से फोर्स मारूंगा और यहाँ पे जाएगा, ऐसा तो नहीं हो सकता। ओके, बस तो ये होता है। एक छोटा सा मैं इसको मिटा देता हूँ। चलो बच्चों, काफ़ी मज़ा आएगा, बस अभी लगे रहिए मेरे साथ और काफ़ी आपको फन लगेगा, फिजिक्स काफ़ी सिंपल लगेगा, होप लग रहा होगा अभी। ओके, बस लगे रहिए भैया, लगे रहिए हमारे साथ साथ। चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं हम। अभी हम बात करते हैं difference between velocity and speed. आपको पता चल गया कि वेलोसिटी स्पीड के बारे में डेफिनेशन लिख लेते हैं सबसे पहले हम कि डेफिनेशन क्या होती है, वेलोसिटी क्या होती है, ठीक है। वेलोसिटी की हम जब भी बात करते हैं तो कुछ नहीं होती है, ये भी क्या होती है, जैसे एक्सेलरेशन का हमारे पास डेफिनेशन क्या होता है, वेलोसिटी पर यूनिट टाइम। तो वेलोसिटी क्या होती है, displacement per unit time. It is displacement per unit time. Okay, displacement. Okay, अब पूछूंगा मैं डिस्प्लेसमेंट क्या होता है स्पीड के बारे में। इट इज डिस्टेंस, ओहो marker, distance पर यूनिट टाइम, यहाँ पे डिस्टेंस। अब इसकी डेफिनेशन तब क्लियर होगी जब हमको इन दोनों के बारे में अच्छे से समझेगा। तो देखिए वेलोसिटी और स्पीड के बीच में अंतर क्या है, डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस का। बाकी तो पर यूनिट टाइम तो पता है आपको, मैं दोनों का फॉर्मूला लिख देता हूँ, ठीक है, काफ़ी ईजी है इसका। वेलोसिटी को हम डिनोट करते हैं वी वेक्टर से, डी एक्स ले लेते बाय डी टी, और स्पीड को ले लेते हैं हम एस से, ये होता है D Y by D T. देख सकते हो आप यहाँ पे कि मैंने वेलोसिटी पे वेक्टर, एक्स पे वेक्टर, वाई और एस पे वेक्टर नहीं डाला, क्योंकि ये क्या होता है, vector quantity. Velocity is a vector quantity, displacement is a vector quantity, क्योंकि ये डायरेक्शन स्पेसिफिक होती है। बट स्पीड और डिस्टेंस क्या होती है, एक स्केलर क्वांटिटी होती है, इसलिए वो डायरेक्शन स्पेसिफिक नहीं होती। अब हम काफ़ी अच्छे से डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस को समझेंगे, आपका काफ़ी अच्छा कुछ क्लियर हो जाएगा, जो कचरा रहता है आपके दिमाग में वो सब क्लियर हो जाएगा। होप सो आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, ठीक है। चलिए हेडिंग थोड़ी सी चेंज कर लेते हैं, difference between displacement and distance. चलिए आगे बढ़ते हैं हम डिस्प्लेसमेंट एंड डिस्टेंस को समझने के लिए। अब ये डिस्टेंस क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, एक बहुत ही ज़बरदस्त एग्जांपल देता हूँ मैं आपको। एक पहाड़ ले लीजिए, ओके। चलिए हमने ले लिया पहाड़, ओके, जिसकी हाइट है समझो एच, ये पहाड़ है, इसका कॉर्नर्स ले लेते हैं हम इसके, ठीक है, पॉइंट्स ले लेते हैं एक तरीके से। पहाड़ बोल लो, हिल बोल लो, पर्वत। पत्थरों से आज मैं टकरा गया, ए बी पॉइंट थे उसके बीच में आ गया। Now let's see A B C D, देख लिया आपने ये सब। अब हम लेंगे दो सुपरस्टार सेलिब्रिटीज, ओके। पहला सेलिब्रिटी है हमारे पास none other than superstar Thalaiva the Rajinikanth, okay, जय तलाइवा। मैं ले लेता हूँ, आर से डिनोट करता हूँ इनको, लिख देता हूँ यहाँ पे रजनीकांत। रजनीकांत जी हमारे सुपरस्टार तलाइवा, ओके, प्रणाम कर रहा हूँ मैं इनको झुक के। और एस मतलब सलमान खान, उड़ो उड़ो दबंग दबंग, स्वागत नहीं करोगे हमारा दबंग जी हमारे सलमान खान। अब हम इन दोनों को क्या किया, नाम लिख लेता हूँ मैं पहले, भैया नाम कैसे भूल गया मैं, सलमान खान, the none other than हमारे भाई सलमान खान। अब क्या करना है हमको, दोनों को हमने टास्क दिया, आपको क्या करना है, कहा हमने ए से लेके बी तक आपको ट्रैवल करना है, जैसे चाहे वैसे कर सकते हैं आप। हमारे सलमान खान ने कहा स्वागत तो हम ही करेंगे, सबसे पहले जाएंगे हम बेड़ू हम जाएंगे सबसे पहले। तो सलमान खान ने क्या किया, रास्ता नाप लिया, बॉडी बिल्डर है हमारे, थोड़ा दबंग स्टाइल में ऐसे गए, सीधा चढ़ गए, काफ़ी थकावट हुई इनको, चढ़ गए और धन से स्क्रॉल करके नीचे भी उतर गए। अब भाई सलमान खान है हमारे, चढ़ाई भी कर ली, उतर भी गए, ठीक है, पर्वतों से टकराई भी नहीं वो तो <laughs> ठीक है। तो उन्होंने पैटर्न कैसा रहा उनका, पहले गए ए से सी, फिर सी से क्या गए बी, ठीक है, ये क्या हो गया उनका पाथ, ठीक है, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं उनका पाथ, ओके, ये उनका पाथ हो गया। अब ओ सॉरी, मैंने इनका लिख दिया, यहाँ पे लिखना था, यहाँ पे तो ए डी होगा, ठीक है, ये इनका हो गया पाथ। सलमान खान का पाथ हो गया ए सी बी। अब देखिए रजनीकांत का पाथ क्या हो गया, एक तरीके से रजनीकांत ने क्या किया, दिमाग लगाया, यहाँ से क्या किया रजनीकांत ने, सीधा लेज़र छोड़ दिया, और लेज़र छोड़ने के बाद क्या किया, डायरेक्टली ऐसा पाथ बना दिया, मतलब ए डी बी का पाथ बनाया, ओके, डायरेक्टली ए से बी तक जंप कर लिया उन्होंने, एक तरीके से उन्होंने पहाड़ के अंदर छेद कर दिया। वो कुछ भी कर सकते हैं, रजनीकांत है भैया, कुछ भी कर सकते हैं, याद रखिए बबुआ। तो रजनीकांत है हमारे, उन्होंने ए से लेके बी तक छेद कर लिया, ए डी बी, तो ए डी बी का बना लिया उनका पाथ। अब दोनों के पाथ को आप देख सकते हैं एक तरीके से, किसका लॉन्गेस्ट पाथ है, किसका शॉर्टेस्ट पाथ है। सलमान खान का हुआ लॉन्गेस्ट, रजनीकांत का हुआ शॉर्टेस्ट। एक तरीके से देखिए हम रजनीकांत का, तो ये क्या हुआ, ब्रैकेट में लिख देते हैं हम इसको, इनिशियल से इनिशियल टू फाइनल। क्या हुआ रजनीकांत का, एक तरीके से देख सकते हैं हम, ये इनिशियल पोजीशन हो गई, ये फाइनल पोजीशन हो गई। तो रजनीकांत ने क्या किया, इनिशियल से फाइनल पोजीशन को डायरेक्टली एक स्ट्रेट लाइन में देख लिया, ओके, और एक स्ट्रेट लाइन शॉर्टेस्ट पाथ ले लिया, ठीक है। अब सलमान खान ने क्या किया, कोई और पाथ ले सकते थे वो, कहीं से भी कहीं से भी, ठीक है, उन्होंने ए सी बी का यूज़ किया। अब आप यहाँ से क्लियर हो चुके होंगे अभी कि हमारे पास दोनों का क्या है, पाथ डिफरेंस है। तो देखिए जो इनिशियल से फाइनल के बीच का एकदम शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है, जो इनिशियल से फाइनल के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है, उसी को क्या कहते हैं हम एक तरीके से डिस्प्लेसमेंट। इनिशियल से फाइनल के बीच का जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है उसी को कहते हैं हम डिस्प्लेसमेंट। तो चलिए हम डेफिनेशन लिख देते हैं डिस्प्लेसमेंट की। Displacement, it is the shortest path या distance between initial and final position, okay, and distance, distance की बात करें तो it is the, it is the shortest नहीं बोलूंगा मैं इसको, कोई भी पाथ हो सकता है, it is, it is the any path between initial and final position. Okay, समझ आ गया? तो याद रखना डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, शॉर्टेस्ट होता है, ठीक है, शॉर्टेस्ट होता है। ए से लेके बी का क्या होगा, शॉर्टेस्ट होगा। एंड डिस्टेंस क्या होगा, इनके बीच का कोई भी पाथ हो सकता है, ठीक है। जैसे एक और एग्जांपल, अगर मैं ये दो मेरे पास है ऐसा, ये ए है ये बी है, तो ए से बी के तरीके क्या हो सकते हैं, एक तरीका ये हो सकता है कि इस तरीके से जाऊँ मैं, ऐसा जाऊँ, तो ये क्या हो गया डिस्टेंस। और एक तरीका हो सकता है डायरेक्ट जाने का, वो क्या हो गया डिस्प्लेसमेंट। समझ रहा है आपको, the difference between distance and displacement. तो डिस्प्लेसमेंट क्या हो गया, एक तरीके से डायरेक्शन ओरिएंटेड हो गया। ये क्या हो गया, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये हो गया displacement direction oriented, direction orient हो गया, ठीक है। बात करूँ मैं डिस्टेंस की, ठीक है, ये क्या हो गया डिस्प्लेसमेंट ऐसे लेके ऐसे डायरेक्ट गया, डायरेक्शन ओरिएंटेड था ये। बट अगर मैं बात करूँ डिस्टेंस की, पहले ये ऐसा गया फिर ये ऐसा गया, तो डिस्टेंस हो रहा है नहीं, डिस्टेंस तो गलत गलत हो रहा है। तो इन दोनों में बेसिक डिफरेंस है, यही डिफरेंस हम देख सकते हैं फिर, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट एक तरीके से क्या है, वेलोसिटी का कंपोनेंट है, और डिस्टेंस क्या एक तरीके से हमारे पास स्पीड का कंपोनेंट है। तो इसलिए डिस्प्लेसमेंट डायरेक्शन ओरिएंट है तो वेलोसिटी भी क्या होगी, direction orient. Distance direction orient नहीं है तो स्पीड भी क्या होगी, डायरेक्शन ओरिएंट नहीं होगी। आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी से। चलिए बहुत अच्छे से समझा आपको। चलिए एक मस्त सा एग्जाम्पल करते हैं, एक और एक तरीके से आपको क्वेश्चन दे रहा हूं मैं, ठीक है। तो क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चन करेंगे, नाम जलेबी बाई। चलिए जलेबी बाई का नाम लेते हैं हम और चालू करते हैं अपना क्वेश्चन। चलिए हमारे पास क्या है, एक ए पॉइंट है और दूसरा क्या है, बी पॉइंट है। इन दोनों की लेंथ क्या है, एल। क्या है लेंथ, एल। अब इन दोनों के बीच की लेंथ एल है। अब हमने क्या किया, कोई भी एक आ, लीजिए स्पोर्ट्स पर्सन, कौन भागता सबसे अच्छा, मिल्खा सिंह जी, ठीक है। हमने क्या किया, मिल्खा सिंह को क्या बोले, आपको ए से लेके बी तक क्या करना है, भागना है। वो ए से लेके बी तक भागे, ठीक है। यहाँ से लेके क्या हुआ, उन्होंने यहाँ तक ट्रैवल कर लिया। अब मैं आपको पूछ रहा हूँ डिस्टेंस क्या है एंड डिस्प्लेसमेंट क्या है। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे लिख देते हैं डिस्प्लेसमेंट। देखिए डिस्प्लेसमेंट क्या हो गया, ए से बी का क्या हो गया, एल है, तो डिस्प्लेसमेंट कितना हो गया, एल। डिस्टेंस कितना हुआ, डिस्टेंस भी क्या हो गया, ए से बी का ए एल ही है, तो क्या हो गया एल। अब मैंने क्या किया, इन दोनों पॉइंट को, इन दोनों पॉइंट को पकड़ के ज्वाइंट कर लिया, इन दोनों पॉइंट को पकड़ के क्या कर लिया, ज्वाइंट कर लिया। जैसे मैं ज्वाइंट करता हूँ तो मुझे क्या मिलता है, सर्कल। यहाँ पे ए पॉइंट और यहीं पे क्या है, बी पॉइंट। तो ए एंड बी क्या हो गए, देख सकते हो यार सेम। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ point A and point B are same, A और बी सेम हो गया। अब देखिए एक सेंटर तो होगा, सर्कल है तो साथ ही साथ में क्या हो गया, एक रेडियस होगा जिसका होगा आर। तो आर क्या है, रेडियस। तो अभी इसका सर्कमफेरेंस कितना हो गया, अगर मैं इसके सर्कमफेरेंस की बात करूं, सर्कमफेरेंस हो गया टू पाई आर। क्या हो गया ये, टू पाई आर। कितना हो गया सर्कमफेरेंस, टू पाई आर। अभी मैंने क्या कहा आपको फिर से कि यहाँ पे मिल्खा सिंह जी भाग रहे, ए से लेके बी तक क्या कर रहे हैं, वो भाग रहे हैं। अब ए से लेके बी तक भाग रहे हैं तो सबसे पहले बताइए मुझे कि डिस्टेंस क्या होगा। ए से लेके बी तक भाग रहा है कोई भी तो उसका डिस्टेंस होगा, डिस्टेंस होगा हमारे पास पूरा सर्कमफेरेंस, मतलब क्या होगा टू पाई आर. और two pi r is equal to कितना था, एल के इक्वल था, तो एल हो जाएगा। अब डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट कितना होगा बच्चों, डिस्प्लेसमेंट होगा, याद रखना मैंने कहा था it is the shortest path between initial and final position. Initial क्या था ए, फाइनल क्या था बी। ए और बी के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कितना है, ये ए है और यही क्या है बी है, देख सकते हो आप, ये ए है और यही क्या है बी है। अब इनके बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कितना हो गया, जीरो। कितना हो गया, जीरो। अंडा अंडा कितना हो गया, जीरो। तो ये हो गया आंसर इसका जीरो। ओके, तो ऐसे क्वेश्चंस भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास एक छोटा सा एग्जाम्पल है, क्वेश्चन हो गया। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, लेना है तो। चलिए अब ये सब बातें हो गई हमारे पास। एक तरीके से हमने क्या किया, नाइन्थ को पूरा क्लियर कर दिया कि what do mean by speed, distance, displacement, velocity and acceleration, momentum, force की डेफिनेशन क्लियर हो गई, हर एक चीज़ क्लियर हो गई हमारी नाइन्थ की। अब हम पहुंचेंगे हमारे Gravitation के पास। अब हम बढ़ते हैं धीरे धीरे आगे Gravitation के पास। Gravitation से पहले मैं आपको थोड़ी थोड़ी चीज़ें बता दूं कि हमको पढ़ना क्या है, ठीक है। अब न्यूटन्स लॉ की बात हो गई, first law, second law, third law, ये सब हमने सब देख चुके थे। फर्स्ट लॉ हमको पता था न्यूटन्स के बारे में कि न्यूटन ने बताया था हमको कि कोई भी चीज़ अगर रेस्ट पे तो रेस्ट पे रहेगी, मूव कर रही है तो मूव करते रहेगी, अगर एक्सटर्नल फोर्स उस पर नहीं आता है। सेकेंड लॉ क्या कहता है हमारा कि जो हमारे पास जो एक तरीके से फोर्स होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है एक्सेलरेशन से, इससे F equal to M A ये फॉर्मूला आता है, या फिर हमने डेफिनेशन जो आपको बताई वो एक हो गई, ठीक है। तो याद रखना वो एफ इक्वल टू एम एक तरीके से न्यूटन का सेकंड लॉ भी है हमारे पास, और फोर्स की डेफिनेशन जो मैंने आपको बताई वो, और उससे हम उसको डिराइव भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इन दोनों चीज़ों को थोड़ा ध्यान से रखना, ठीक है। Moment, second law of Newton, F equal to एक तरीके से एम ए या F directly proportional to A, और जो हमारी फोर्स की डेफिनेशन उससे क्या कर सकते हैं, हम इसको ला सकते हैं, ठीक है। ये दोनों चीज़ें क्लियर हो गई। थर्ड लॉ क्या कहता है हमारे न्यूटन का? थर्ड लॉ ये कहता है हमारा न्यूटन का कि अगर हम किसी चीज़ को हिट करेंगे तो वो हमको क्या देगा, इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन। किसी जाओ बरा, किसी को मार के देखो, वो आपको उल्टा देगा, तो वो क्या हो गया, इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन। ये मारा और ये आपको लगेगा वापस, तो इसको कहते हैं अपोजिट रिएक्शन। ये हो गया तीन लॉ। अब उसके बाद में क्या किया न्यूटन ने, ग्रेविटी के बारे में बताया, लेंस के बारे में बताया, हीट के बारे में बताया, काफ़ी सारी चीज़ें बताया। ये जो मिथ है ना न्यूटन के बारे में, जो स्टोरी है, अच्छी स्टोरी है कि वो ट्री के नीचे बैठे थे, आलसी थे, ऐसा हुआ, एप्पल आया, तो ये सब आपको बताओ, ये सब सिर्फ स्टोरीज है, रियलिटी कुछ और ही है। रियलिटी में उन्होंने अपने आप को तीन साल तक कैद कर लिया था। उन्होंने कैलकुलस का ईजाद किया, कैलकुलस मैथ्स में पढ़ते हैं इलेवन ट्वेल्थ में, और उसके वजह से ही हमने बाकी सारी चीज़ों को इलेबरेट किया। उन्होंने तीन साल तक मेहनत की इस चीज़ के लिए, काफ़ी सारी चीज़ों के लिए उन्होंने हर एक चीज़ में अपना योगदान दिया। फिर उन्होंने ग्रेविटी के बारे में बताया, ग्रेविटेशनल फोर्स के बारे में बताया। उन्होंने यूनिवर्स में जो होता है, कैसे प्लैनेट्स दूसरे प्लैनेट से कम, मतलब एक तरीके से एक अट्रैक्टिव फोर्स से जुड़े होते हैं, कैसे रोटेट करते हैं, क्या होता है, वो सब चीज़ें उन्होंने बताई। तो उन्होंने अपनी ज़िंदगी में काफ़ी मेहनत की थी और वो हमारे लिए एक अभी भी अगर हम बात करें तो अमर है, ठीक है। वो इंसान अमर है क्योंकि आप अपने, उनको अपने टेक्स्ट बुक में पढ़ते हो। और अगर हम देखें अच्छे से और बात करें तो उनके जो फिजिक्स के लॉ थे उनके वजह से आज हम इतने आगे बढ़ पाए, ओके। तो ये सब मिथ्स थी, ये सब मिथ स्टोरी है कि वो ऐसे आलसी थे भैया, ऐसा था वैसा कुछ नहीं होता भैया, वो काफ़ी इंटेलिजेंट थे। He was one of the intelligent scientist we have, okay. तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं, ये सब रब कर देता हूँ मैं अभी धीरे धीरे। पान खाए सैया हमारो टनन टनन ला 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 लाए लाए लैया ला ला लो। चलिए अब हम बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ पढ़ेंगे जो कि है, चलिए ये हमने ले लिया अर्थ का सेंटर, ठीक है। ये क्या है हमारे पास, अर्थ है जिसका एक सेंटर है, सेंटर तो हर चीज़ का होता है। अब सबसे पहली बात तो ये जो अर्थ है क्या सर्कल है? जी नहीं, सर्कल नहीं है, ये क्या है, एक थ्री डी है, स्पीयर है। क्या है ये? स्पीयर है। स्पीयर में भी क्या है ये? ओवल है, ठीक है। लिख देता हूँ मैं यहाँ पे ओवल है, या फिर हम इसको कह सकते हैं ग्लोब है। क्या है? ओवल या ग्लोब है। याद रखना अर्थ क्या है, ओवल या ग्लोब है। मैं भी बनाता हूँ थोड़ा अच्छे से, ठीक है। ये सर्कल नहीं है, स्पीयर है, ठीक है। स्पीयर में भी क्या है ये ओवल या कह सकते हो आप इसको ग्लोब है। अब जैसे आपके टेक्स्ट बुक में दिया है पहले पेज में बना देता हूँ मैं, कुछ ऐसा ट्री है, ठीक है। यहाँ पे एप्पल है, यहाँ पे हमारे न्यूटन साहब जी बैठे थे, एप्पल गिरा तो उनके दिमाग में क्वेश्चन आया, जो काफ़ी अच्छी बात है, समझाने के लिए काफ़ी अच्छा है स्टोरी के माध्यम से कि ये एप्पल नीचे की तरफ गिरा। उन्होंने सोचा कि नीचे क्यों गिरा ये, दाएँ बाएँ आजू बाजू क्यों नहीं गया, ठीक है, ऊपर क्यों नहीं गया, दाएँ बाएँ आजू बाजू क्यों नहीं गया, नीचे ही क्यों आया। नीचे आने के वजह से उनके दिमाग में क्लिक हुआ, ठीक है। ये सब स्टोरीज है जो आपको बता चुका हूँ। अब आगे बढ़ते हम कि उनने सोचा, फिर उन्होंने क्या दिमाग में सोचा, क्या पता लगा, वो सब हम देखेंगे अभी।
जो कि प्रेजेंट है अर्थ के अंदर ही एक्चुअल में, ठीक है। तो हम थोड़ा सा इसको रब कर लेते हैं, ट्री को रब कर लेते हैं हम थोड़ा सा। चलिए अब जहाँ तक हमको चाहिए वो देखेंगे। अब सबसे पहले तो जैसे मैंने आपको बताया कि अर्थ क्या है, एक ग्लोब है, तो चलो इसको थोड़ा ग्लोब की तरह बनाते हैं, थोड़ी डायग्राम हो जाए। ओके, इसको थोड़ा ऐसा बना देते हैं हम ग्लोब की तरह, ऐसा बनाओ या वैसा बनाओ। ओके, तो ये हो गया हमारे एक ग्लोब की तरह। नाउ इक्वेटर्स बना लेते हैं हम थोड़े थोड़े। ओके, तो ये हो गई हमारी एक सुंदर सी अर्थ, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं कि जो हमको बताना है आपको। ओके, सबसे पहली बात तो ये अर्थ होती है रोटेट करती है, ठीक है। अब काफ़ी हज़ारों साल पहले की बात करते हैं हम, तो अर्थ क्या थी, एक आग का गोला थी। क्या थी, एक आग का गोला। तो चलिए आग का गोला थी तो सेंटर में कहीं ना कहीं इसके हीट प्रेजेंट है। ओके, आप सबको पता है कि जब भी हम अर्थ के अंदर जाते हैं तो हमको क्या मिलता है, एक हीटेड फॉर्म में एक मेल्टेड फ्यूजन मिलता है। अब ये आग का गोला, ये नथिंग बट ये क्या है, एक हमारे पास आयरन कोर है। क्या है ये, आयरन कोर या मैग्मा। आयरन कोर मैग्मा का मतलब क्या होता है, पिघला हुआ लावा, पिघला हुआ लावा, ठीक है, मतलब पिघला हुआ लोहा जो वोल्केनो से निकलता है ना, वो, वो तो काफ़ी हीटेड नहीं होता, बट ये अर्थ के अंदर है, काफ़ी हीटेड है। कितना डिग्री होता है ये, ये होता है हमारे पास 5700 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, 5700 डिग्री सेल्सियस या 5700 डिग्री सेल्सियस कह सकते हैं हम इसको। तो ये 5700 डिग्री सेल्सियस काफ़ी ज़्यादा हीटेड होता है। देखिए मैं रहता हूँ नागपुर में, ठीक है, नागपुर से बिलोंग करता हूँ मैं, तो नागपुर में मतलब 47 डिग्री ऑलमोस्ट होती है मैक्सिमम, ठीक है, 50 तो जाती नहीं है, बट 50 जाए तो उबल जाएगा एकदम, कितना हीटेड लगता है। 100 डिग्री में पानी उबलता है तो इंसान का क्या हाल होगा सोचो। ये कितना है, 5700 डिग्री सेल्सियस, इसमें क्या होगा सोच सकते हो आप। तो ये इतना हीटेड कहाँ होता है, हमारे अर्थ के सेंटर में। अब हज़ारों करोड़ों साल पहले 5.7 बिलियन ईयर्स अगो अर्थ एक क्या थी, लावा के फॉर्म में थी, ठीक है। वो एटमॉस्फेयर आते गया, लेयर बनती गई, ठंडा होते गया एटमॉस्फेयर, और लेयर बनती गई, ठंडा होते गया, फिर एक क्या हुआ, ग्लोब का आकार आया, फिर एक मून आके टकराया, ठीक है, वो मून टकराया, अर्थ टिल्ट हो गई। कितने डिग्री से टिल्ट हुई, 28 डिग्री से, ठीक है, ऐसी थी तो ये क्या हो गई, अर्थ 28 डिग्री से टिल्ट हो गई। कितने, 28 डिग्री से थोड़ी टिल्ट हो गई। मून को पकड़ लिया ग्रेविटेशनल फोर्स ने, उसको घुमाने लगी, ठीक है, वो हम आगे देखेंगे। तो ये अर्थ का एक तरीके से क्या हो गया, मैंने एक ढांचा बना दिया आपको। अब सेंटर में जो लावा था, आयरन कोर मैग्मा, मतलब लोहे का लावा, वो तो एक्चुअल में था ही, अभी भी है। अब क्या होता है, अर्थ रोटेट करती है, आप सबको पता है, ठीक है। तो अर्थ का रोटेशन कुछ इस तरीके से होता है, मैं दिखा देता हूँ आपको, इस तरीके से रोटेट करती है। अब रोटेशन क्या होता है हमारे पास, दो तरीके का होता है, एक टक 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 टक, पता है आपको क्या है, घड़ी की बात कर रहा हूँ मैं, क्लॉक की, घड़ी निरमा की बात नहीं कर रहा हूँ मैं यहाँ पे। तो ये हो गया हमारे पास क्लॉकवाइज, ठीक है। तो ये एक होता है क्लॉकवाइज और ये होता है उसका उल्टा एंटी क्लॉक वाइज, ठीक है। देख सकते हो जो घड़ी की तरह घूमता है उसको कहते हैं हम क्लॉकवाइज, जो उसकी अपोजिट डायरेक्शन में घूमता है उसको कहते हैं हम एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। तो अर्थ क्या होती है, क्लॉकवाइज रोटेट करती है, ध्यान से देखना, अर्थ क्लॉकवाइज रोटेट करती है हमारे पास ऐसे, ठीक है। तो ये क्या होता है, जो अंदर का होता है, ठीक है, वो क्या करता है, एंटी क्लॉकवाइज घूमता है। क्या होता है वो, एंटी क्लॉकवाइज घूमता है, कुछ इस तरीके से, ठीक है। अर्थ ऐसा तो अंदर का अपोजिट डायरेक्शन में घूमेगा, ठीक है। तो ये क्या घूम रहा है, इस तरीके से घूम रहा है। तो हम क्या करते हैं इसको, अगर ये इस डायरेक्शन में घूमता है तो ये क्या होगा, इस डायरेक्शन में घूमेगा। देख सकते हो आप दोनों क्या हो रहे हैं, अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट कर रहे हैं। अर्थ इस तरीके से, तो अंदर का क्या करेगा, इस तरीके से। अब ये आयरन कोर मैग्मा रोटेट करता है, जब ये रोटेट करता है तो रोटेट करने की वजह से क्या होता है, इसमें इलेक्ट्रिसिटी इंड्यूस होती है, ठीक है। एक तरीके से क्या करता है, इलेक्ट्रिसिटी को इंड्यूस करता है। With the help of induce electricity ये क्या करता है, मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइंस को जनरेट करता है। ये हम पढ़ेंगे बहुत अच्छे से चैप्टर फोर्थ में, इफेक्ट्स ऑफ इलेक्ट्रिक करंट में। तो ये क्या करता है, एक तरीके से मैं आपको हल्के से एग्जांपल में समझाऊँ तो मैग्नेट लेते हैं हम, ठीक है। ये लेते हैं हम मैग्नेट, यहाँ पे ले लेते हैं, ठीक है, नीचे आपको समझाना है मुझे काफ़ी अच्छे से, तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ मैग्नेट। ये होता है नॉर्थ पोल और ये होता है साउथ पोल, ठीक है। ये हमारे पास मैग्नेट, ठीक है, हॉर्सशू मैग्नेट नहीं है हमारे पास, एक बार मैग्नेट है, ठीक है। ये हमारे पास बार मैग्नेट। अब ये मैग्नेट क्या करेगा, यहाँ से आपको मैग्नेट की प्रॉपर्टीज पता है आपको। जब मैं क्या करता हूँ, दो मैग्नेट को रखता हूँ, ठीक है। जब मैं क्या करता हूँ, दो मैग्नेट को रखता हूँ, ये दो मैग्नेट हो गए, ये दो क्या हो गए इसके, ये नॉर्थ पोल, ये भी नॉर्थ पोल। तो ये क्या करता है, रिपेल करता है, ठीक है। अगर मैं साउथ और नॉर्थ को लेता हूँ तो ये क्या करता है, अट्रैक्ट। ये आपको फील होता है, आपको फील होता है, बट आप इसको विजिबल नेकेड आई से देख सकते हो क्या? नहीं, आप इसको देख नहीं सकते कि ऐसा क्यों हो रहा है और ये इस तरीके से अट्रैक्ट क्यों कर रहा है, बट आपको इतना फील तो होता है। तो वो क्या होता है, because of the imaginary lines, जिसको कहते हैं मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइंस, ठीक है। तो इस तरीके से निकलता है और यहाँ पे आ जाता है वापस, ठीक है। ये क्या होता है, नॉर्थ से निकलता है और क्या होता है, साउथ की तरफ लौट के वापस आता है, ठीक है। मैं यहाँ बना देता हूँ बहुत अच्छे से। ये क्या होता है, नॉर्थ से निकलता है, साउथ में आता है। ये क्या होती है हमारे पास, इमेजिनरी फील्ड ऑफ लाइंस, ठीक है। लिख देता हूँ मैं, इमेजिनरी फील्ड ऑफ लाइंस, या इसको कहते हैं हम एक तरीके से मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइंस, ठीक है। मैग्नेटिक Magnetic imaginary field of lines. ये हमको दिखती नहीं है बट ये होती है। अब आपको पता है कि अगर मैं एक तरीके से एक आयरन की नेल लूँ, ठीक है, लोहा लूँ, लोहा, ये लोहा ले लिया मैंने और ये मैग्नेट ले लिया, इसको मैं रब करता हूँ तो ये जो होता है हमारे पास आयरन, ये भी मैग्नेट की तरह बिहेव करता है। जस्ट लाइक दैट आप इसको समझ सकते हो काफ़ी अच्छे से कि ये भी क्या एक तरीके से हमारे अंदर आयरन मैग्ना है, मतलब क्या एक तरीके से लोहा है, पिघला हुआ लोहा। अब ये भी क्या होता है, मैग्नेट की तरह बिहेव करता है, ठीक है। मैंने आपको इसके पहले बताया था कि ये इलेक्ट्रिसिटी इंड्यूस करता है, उसकी वजह से electric field of lines generate करता है, वो हम पढ़ेंगे फोर्थ चैप्टर में इफेक्ट्स ऑफ इलेक्ट्रिक करंट में। अब एक और अल्टरनेट चीज़ समझाने के लिए आपको, आप ऐसे समझो कि ये क्या है, आयरन का है, ठीक है, आयरन तो है ही, पिघला हुआ आयरन है हमारे पास। तो आयरन की प्रॉपर्टी क्या होती है, जब वो चुंबक से आ, मतलब एक तरीके से फ्रिक्शन करता है तो उसकी वजह से क्या होता है, उसके अंदर एक मैग्नेटिक प्रॉपर्टी जनरेट होती है। तो इसके अंदर भी क्या होता है, उस तरीके से मैग्नेटिक प्रॉपर्टी जनरेट होती है। Because of the magnetic property ये क्या करता है, एक मैग्नेट की तरह बिहेव करता है। अब ये मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा तो क्या करेगा, ये मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइंस को जनरेट करेगा। क्या करेगा, मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइंस को जनरेट, कुछ इस तरीके से, कुछ इस तरीके से जनरेट करेगा ये, ठीक है। देख सकते हो मैंने इस तरीके से बनाई है, ये काफ़ी दूर दूर तक बनाई है, ठीक है। अब ये मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइंस को जनरेट करता है। अब इसका डायरेक्शन क्या होता है मैं वो भी दिखा देता हूँ आपको। यहाँ से निकलेगी ये इस तरीके से, और ये क्या होगी, लौट के बुद्धू घर को आए, मतलब यहाँ पे वापस आएगी, ओके। ये और ये दोनों डायरेक्शन हो गई आपके पास। अब आपको पता है कि नॉर्थ से निकलती है तो नॉर्थ से क्या हो रही है, ये निकल रही है, और कहाँ आती है, साउथ को वापस आती है, तो ये साउथ को क्या हो रही है, वापस आ रही है। इसलिए आप देख सकते हो कि आपके अर्थ के दो डायरेक्शंस होते हैं, north pole and south pole. ये क्लियर हो गया आपको। ये होता है सेंटर जहाँ से निकल रहा है ये सब, ये सब कुछ हो रहा है। अब ये मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइन्स देख सकते हो आप, मैंने काफ़ी दूर दूर तक स्प्रेड की है, ठीक है। ये काफ़ी दूर तक होती है, अर्थ के काफ़ी दूर के रेंज तक होती है। अब इसका काम क्या होता है, अब मैं आपको बता दूं, आपने जब भी सुना होगा ओजोन के बारे में कि ओजोन के वजह से क्या होता है कि ओजोन हमको एक तरीके से यूवी रेज से बचाती है, वो बचाती है बट वो उतना बड़ा काम नहीं करती जो काम करती है हमारी मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइंस। अगर ये मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइंस नहीं होगी तो एक तरीके से अर्थ विथ अ डे में, एक दिन के अंदर ही डिस्ट्रॉय हो सकती है। जो सन से रेज आती है बहुत ही रेडिएशन वाली, वो क्या करती है, यहाँ पे आके रिफ्लेक्ट हो जाती है। क्या होती है, यहाँ पे आके रिफ्लेक्ट बैक हो जाती है। जैसे वो रिफ्लेक्ट बैक होती है उसके वजह से हम क्या करते हैं, अपने अर्थ को प्रोटेक्ट कर पाते हैं, ठीक है। तो ये मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइंस क्या करती है, जो सन से रेज आती है उसको रिफ्लेक्ट करती है, वापस भेजती है और हमको प्रोटेक्ट करती है। उसके अंदर फिर बची हुई यूवी रेज अंदर आती है। वो यूवी रेज में क्या होता है, जो हमारे लिए हार्मफुल होती है वो ओजोन लेयर एब्जॉर्ब करती है और हमको विजिबल लाइट देती है, जो कि विटामिन डी हम लेते हैं एक तरीके से, ठीक है, और बाकी हमको लाइट मिलती है। तो ये हो गई प्रॉपर्टीज़। अब आपको समझ गया ओजोन और हमारे मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइंस में कितना डिफरेंस है। अगर हम बात करें कि हमको जिसने बचा के रखा है अभी भी, तो वो है मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइंस।
It's like God to us, हमारे लिए वो भगवान की तरह है, ठीक है। हम बोलते हैं कि भगवान है, कुछ एनर्जी है, ईश्वर है, तो वो इज़ नथिंग बट दी हमारे लिए अर्थ के लिए क्या है, magnetic field of lines. Okay, तो उसने अगर अब ये क्या होता है, अर्थ रोटेट करता है, वो डायरेक्शन रोटेट करता है, इसकी वजह से होता है। अब आपके अंदर एक क्वेश्चन आएगा कि या नॉर्थ और साउथ चेंज हो सकते हैं? हाँ हो सकते हैं। इसके पहले 75,000 ईयर्स पहले क्या हुआ था, नॉर्थ एंड साउथ चेंज हुए थे। तब कहा गया था कि उसके 2 लाख साल बाद ये फिर से चेंज हो गए, बट अब पता नहीं कब हो गया, क्या हो गया, कैसे हो गया, वो 2 लाख साल का क्या है, ठीक है। तो ये चेंज हो सकता है। ये चेंज कैसे होता है, क्योंकि ये अपना डायरेक्शन चेंज करता है। अंदर का जो हमारे पास आयरन कोर मैग्मा है वो क्या करता है, डायरेक्शन को चेंज करता है, उसकी वजह से नॉर्थ एंड साउथ चेंज हो सकता है, ठीक है। तो वो इतना हमको मतलब काफ़ी साल बाद होगा, ये 75,000 ईयर्स पहले हो चुका था, उसके 2 लाख साल बाद होगा कहा गया है, तो वो काफ़ी टाइम है उसको ये सब चीज़ों को कि होगा नहीं होगा वो सब बात की बात है, ओके। तो ये हो गया। अब ये ईस्ट और वेस्ट आपको पता है, मैं हल्का सा लिख देता हूँ यहाँ पे, ईस्ट और वेस्ट, ओके। ये ईस्ट और वेस्ट पता है आपको, ये दोनों चीज़ें भी, ठीक है, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट ये आ गया हमारे पास। अब ये सब चीज़ें तो हो गई। अब ये जो magnetic field of lines generate करता है हमारे पास आयरन कोर, ये जहाँ तक फैला होता है, ये जहाँ तक फैला होता है वहाँ तक क्या होती है हमारे पास एक फोर्स होती है। क्या होती है, एक फोर्स होती है। ये क्रिएट करता है अट्रैक्टिव फोर्स, ठीक है, या हम कह सकते हैं ये क्रिएट करता है force of attraction, force of attraction. ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या करता है, क्रिएट करता है। कहाँ तक क्रिएट करेगा, एक पर्टिकुलर रीजन तक, जहां तक आप कह सकते हो कि मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइंस है उसके 19-20 रेंज तक के क्या करेगा, मतलब अंदर बाहर के रेंज तक के क्या करेगा, ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एक तरीके से क्रिएट करेगा। वहां तक के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन मिलेगा। और वहां जितनी भी चीज़ें अगर वहाँ आसपास आएगी तो वो क्या करेगा, अर्थ उसको खींच लेगा। अगर वो उसके धुरी पे रहेगी, ज़्यादा धुरी पे तो नहीं खींच पाएगा, जब पास आएंगी तो ही खींच पाएगा, नहीं रहेगी तो धुरी पे नहीं खींच पाएगा, ओके। तो ये क्या करता है, एक पर्टिकुलर रीजन तक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्रिएट करता है। अब यही फोर्स ऑफ अट्रैक्शन तो है हमारे पास जिसको कहते हैं हम Gravitation. क्लियर हो रहा है आपको कि ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, ये जो आयरन कोर ने क्रिएट कर रखा है, इसी को कहते हैं हम Gravitation. अब यहाँ पे कोई भी एक ह्यूमन यहाँ पे, एक यहाँ पे समझ लो, एक यहाँ पे समझ लो, एक यहाँ पे समझ लो, ये हमारे पास है। सो नाउ ये सारी चीज़ें क्या होती है, अर्थ के सेंटर की तरफ अट्रैक्ट होती है, ठीक है। जो ह्यूमंस है हमारे पास क्या होता है, अर्थ के सेंटर की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। बिकॉज ऑफ द अट्रैक्शन वो सेंटर की तरफ ही अपने आप को अट्रैक्ट कर पाते हैं। मैं भी खड़ा हूँ तो सेंटर की तरफ अट्रैक्शन से खड़ा हूँ, ठीक है। कोई नॉर्थ पे होगा, साउथ में, ईस्ट में, वेस्ट में, वो भी क्या होगा, सेंटर की तरफ अट्रैक्ट होगा। इसलिए हमको क्या लगता है कि हम सेंटर की तरफ अट्रैक्टेड है तो सारी चीज़ें हमको क्या लगती है, एक फ्लैट की तरह लगती है, ठीक है। जैसे अर्थ तो काफ़ी बड़ी है तो हमको क्या लगता है, सारी चीज़ें क्या है, फ्लैट है, ठीक है। तो ये एक फ्लैट की तरह लगता है हमको, but earth is not a flat. हमको पता है कि क्या है वो ओवल और ग्लोब शेप की है। तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हमको सेंटर की तरफ मिलता है, तो हर एक चीज़ क्या कर सकते हैं, हम देख सकते हैं कि वो क्या है, सेंटर की तरफ अट्रैक्टेड है, ठीक है। तो force of attraction is nothing but the gravitation. So यहाँ से हमारा ये Gravitation क्लियर हो गया। फोर्स हमने देख लिया। अट्रैक्शन, अट्रैक्शन तो आपको पता ही है क्या होता है। किसी को पढ़ाई का अट्रैक्शन होता है, किसी को किसी और का अट्रैक्शन होता है, किसी को दीपिका पादुकोण का अट्रैक्शन होता है, किसी को कैटरीना कैफ का अट्रैक्शन होता है, किसी को लैब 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 अट्रैक्शन होता है, ठीक है। तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन अलग अलग हो सकता है। तो हमको तो देखना है भैया Gravitation, ना हमको दीपिका पादुकोण देखना है, ना हमको कैटरीना कैफ देखनी है, ना श्रद्धा कपूर देखनी है, हमको देखना है force of attraction gravitation, okay. तो यहाँ से आपका क्लियर होता है what do you mean by gravitation. अब हम नेक्स्ट इसमें देखेंगे, एपिसोड में देखेंगे, लेक्चर में देखेंगे ग्रेविटी, कि ग्रेविटी क्या होती है। ये सब तो आपने चीज़ें सीख ली। Gravity is nothing but the एक फ्री फॉल एक्सेलरेशन है। जो एक्सेलरेशन होता है ना, हमने देखे वेलोसिटी पर यूनिट टाइम, वही होती है हमारी एक तरीके से ग्रेविटी, ठीक है। अब वो ग्रेविटी को हम डिटरमाइन करेंगे, उसकी डेफिनेशन देखेंगे अगले एपिसोड में। Till then take care, stay home, be safe and पढ़ाई कीजिए, मेरे लेक्चर्स देखिए, प्लीज़ कमेंट कीजिए आपको जो भी दिक्कत होंगी, डाउट्स होंगे, और साथ ही साथ में लाइक करना ना भूलिए। लाइक करेंगे तो लोगों को दिखेगा, शेयर करना है तो कीजिए, आपकी इच्छा, अपने दोस्तों को बताइए। And good bye, take care, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Okay, bye.